ॐ यस्योदयास्तसमये सुरमुकुटनिघृष्टचरणकमलोऽपि कुरुतेऽञ्जलिं त्रिनेत्रः स जयति धाम्नां निधिः सूर्यः। नमस्कार, आप सभी श्रोताओं का पुनः स्वागत है। मैं Dr. Prabhakar Purohit. जैसे कि हमने पूर्व में चर्चा की थी, ज्योतिष शास्त्र की दृष्टि से किस प्रकार से रोगों का निर्णय होता है, किस प्रकार से रोगों का निदान किया जाता है, उसी क्रम में आज हम पुनः आप सबके साथ एक नए रोग, एक नए विषय पे ज्योतिष शास्त्र में व आयुर्वेद की दृष्टि से नेत्र रोग किस प्रकार से होता है उसके विषय में जानेंगे। सर्वप्रथम हम जानते हैं, हम ये इस बात का अध्ययन करेंगे कि नेत्र क्या है। नेत्राम नीयते नयति पश्यति अनेनेति चक्षुः नेत्रम। दर्शनेन्द्रियम लोचनम लोचने प्रकाशते अनेनेति लोचनम। लोचनम नयनम। नेत्र संबंधी शरीर का स्थूल परिज्ञान होना अनिवार्य है। नेत्र शरीर का एक बहुत महत्वपूर्ण अंग है। शास्त्र में लिखा है, विद्याद्वय गुलाबाहुल्यम स्वादगुष्टोदर संमितम द्वयघ गुलै सर्वतः सार्धम विसनयन बुद्बुदम। नयन बुदबुद जिस व्यक्ति का हो उसको अंगुष्ठोदर प्रमाण में दो अंगुल होता है तथा सर्वतः अर्थात चौड़ाई और लंबाई दो अंगुल होती है। तत्पश्चात वैज्ञानिकों के अनुसार लगभग एक इंच बताया गया है। भारतीय आचार्यों के कथन अनुसार स्वांगुष्ठ अपने अंगुष्ठ को मानकर प्रमाण का उल्लेख करना ठीक है। आयु के अनुसार नेत्र गोलक की लंबाई व चौड़ाई ये बराबर होता है। तदनुसार अंगुष्ठों को उदर में भी अंतर होता है। नेत्रायाम विभागंतु कृष्णमंडलमुच्यते कृष्णाप्त सप्तमीक्षन्ति दृष्टि दृष्टि विशारदः। वीर सिंगावलोक में वर्णन आता है कि दो अंगुल नेत्र का गोलक आयाम का एक बटा दो भाग कृष्णमंडल और कृष्णमंडल का एक बटा दो भाग दृष्टिमंडल तथा दृष्टिमंडल में मसूर दाल के बराबर दृष्टि होती है। नेत्र में पांच पांच मंडल, आठ संधि और छह पटल होते हैं। मंडल पांच होते हैं, पद्म मंडल, वर्तम मंडल, श्वेत मंडल, कृष्ण मंडल और दृष्टि मंडल। और इसी प्रकार संधियां छह होती है। पक्षम वर्तगतः संधि वर्तम शुक्ल गतोपरः शुक्ल कृष्ण गतस्त्वन्यः कृष्ण दृष्टि गतोपरः ततः कनेक गतः षष्ठ चापार्धे स्मृता तथा।
पक्षमर्तगत संधि कहते हैं पक्ष और वर्तम में मिलने के स्थान को कहते हैं। वर्तम शुक्लगत संधि वर्तम और शुक्ल मंडल जहां मिलकर संधि बनाते हैं उसे कहते हैं। कृष्णगत संधि कहते हैं शुक्ल कृष्णगत, शुक्ल का अर्थात सफेद और कृष्ण का मतलब होता है काला। शुक्ल और कृष्ण मंडल के मिलने के स्थान को शुक्ल कृष्णगत संधि कहा गया है। कृष्ण दृष्टिगत संधि कृष्ण मंडल और दृष्टि मंडल जहां मिलते हैं कृष्ण दृष्टिगत संधि कहलाता है। और कनीनगत संधि दोनों वर्तम जहां मिलते हैं इस स्थान को कहते हैं, वर्तम कहते हैं आंख की पुतलियों को। नेत्र का जीवन में क्या महत्व है, तो इस विषय में आचार्य वाग्भट ने लिखा है, चक्षुरक्षायां सर्वकालं मनुष्यैर्यत्नतः कर्तव्यो जीविते यावदीक्षा व्यर्थो लोकोऽयं तुल्य रात्रिं दिवानां पुंसाम अंधानां विद्यमानोपि वित्ते। अर्थात नेत्रहीन व्यक्तियों के लिए रात और दिन एक समान है, अर्थात यह संसार उसके लिए व्यर्थ है। धन धान्य एवं सर्व सुख साधन प्रस्तुत होने पर भी उसको जीवन में अभाव लगता है सदैव। अतएव मनुष्य को चाहिए कि वह अपने नेत्रों की सर्वदा रक्षा करे और उस रक्षा के लिए प्रयत्नशील रहे। इसलिए हमारे जीवन में, मनुष्य जीवन में, मानव जीवन में नेत्रों का विशेष महत्व है, ऐसे आचार्यों ने कहा है। नेत्र रोगों की संख्या के विषय में हम बात करते हैं तो आचार्य सुश्रुत ने अपने ग्रंथ सुश्रुत संहिता में लिखा है, षट सप्तति विकाराणाम ऐसाम संग्रह कीर्तिनाम, अर्थात छिहत्तर रोग माने गए हैं नेत्र के। आचार्य माधव ने कुलोचन और पक्षमसात नामक दो रोग और इसमें माने हैं, दो रोगों का और उल्लेख किया है, अर्थात अठहत्तर रोग माने हैं। और इसी क्रम में आचार्य वाग्भट ने इनकी संख्या चौरानवे गिनाई है, परंतु पाश्चात्य वैज्ञानिकों की जो संख्या सीमा है उसका अभी तक कोई निर्धारण नहीं है। इसी क्रम में कहा गया है, नेत्राभिसंधः यानी आंख का आना, वात पित्त कफ द्रमात विशंति चतुर्विधः प्रायण जायते घोर सर्वनेत्रागमाकरः। सुश्रुत कहते हैं अभिसंध रोग चार प्रकार का होता है, वाताभिसंध, पित्ताभिसंध और कफाभिसंध और रक्ताभिसंध। यह व्याधि सर्वनेत्रगत व्याधि है, इसमें दुस्सहना यानी वेदना इत्यादि होती है। पाश्चात्य वैज्ञानिक भी इस स्थिति को कहते हैं। पटलगत रोग क्या है? तो तिमिर दृष्टिमान, प्रथमे पटले दोषा यस्य दृष्ट्यां व्यवस्थिता अव्यक्तानि च रूपाणि कदाचित् तत् पश्यति। जब तक विकृत दोष नेत्र के प्रथम पटल में ही स्थित रहता है और व्याधि, वह व्याधि कोई वस्तु जब व्यक्ति को साफ साफ स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देती है तो इस स्थिति को प्रथम पटलस्थ तिमिर कहा जाता है।
द्वितीय पटलस्थ दोष क्या है और कैसे विकृत होता है? इसमें दृष्टि अधिक विकृतता आ जाती है। दृष्टि में नेत्रों के सामने ऐसा लगता है कि मक्खी, मच्छर आदि एवं जाले दिखाई देते हैं। भिन्न भिन्न वस्तुएं गोल, कुंडलाकृति, पताका, चमकदार रश्मियां, फुदकते हुए मेंढक के समान, बरसता पानी और घनघोर बादल, अंधेरा, इस प्रकार के अनेक प्रकार के इसके लक्षण यानी Symptoms हैं। ऐसे दृश्य दिखाई देते हैं। कोशिश करने पर ऐसा लगता है कि सुई, जैसे सुई का, सुई के छेद में धागा नहीं दिखाई देता हो, इस प्रकार से पास की वस्तु और दूर की वस्तु पास दिखाई देती है। विकृत दोष जब तृतीय पटलस्थ होता है तब रोगी अपने से ऊपर की वस्तुओं को सरलतापूर्वक देख लेता है, परंतु अपने से नीचे रखी हुई वस्तु को नहीं देख पाता। सामने खड़ा हुआ व्यक्ति कान, नाक एवं नेत्रहीन दिखाई देता है। भिन्न भिन्न दोषों, दोषों के प्रधानता अनुसार वस्तुओं में भिन्न भिन्न रंग दिखाई देते हैं। तृतीय पटलस्थ विकृति दोष जब चतुर्थ पटल में पहुंच जाता है तो तब रोगी बहुत रोग से, उस रोग से बहुत ग्रसित हो जाता है। यदि यह व्याधि उतनी अधिक अभिवर्धित नहीं हो पाई हो तो रोगी आकाश में सुई, चंद्रादि चमकदार वस्तुएं देख दे, लेता है। पित्त विदग्ध दृष्टि क्या है? पित्त विदग्ध का मतलब होता है दिन में न दिखाई देना। दूषित पित्त के द्वारा दृष्टि पीत वर्ण की हो जाती है। रोगी सभी वस्तुओं को पीले रंग के समान देखता है। इस स्थिति का नाम पित्त विदग्ध दृष्टि है। यदि यह पित्त विकृति तृतीय पटलस्थ होती है तो रोगी दिन में नहीं देख पाता है और रात्रि में शीतानुगृहित होने के कारण पित्त का तेजस गुण प्रशांत हो जाता है। अतएव रोगी रात्रि में भली भांति देख लेता है, केवल मात्र दिन में नहीं देख पाता। पाश्चात्य विज्ञान के अनुसार यदि रोगी वस्तुओं को केवल पीले रंग का ही देखता है तो इस स्थिति को पांडु दृष्टि कहा जाता है। परंतु यदि दिन में नहीं दिख पाता है, रात्रि शीतानुगृहित होने के कारण पित्त का तेजस गुण प्रशांत होता है तो रोगी रात्रि में भली भांति देख लेता है। परंतु आयुर्वेद के त्रिदोषवाद के आधार पर विचार करने से उपर्युक्त सभी रोग पित्त प्रकोपज हैं। नेतस्थ पित्त की विदग्ध इस विदग्धता को दिन में अर्थात सूर्य के प्रकाश में खरीभूत होना दिवांत कहलाता है। श्लेष्म विदग्ध दृष्टि क्या है? नक्तांध और रतौंधी जिसको कहा जाता है। श्लेष्मा दोषजन्य विकृति होकर के विदग्ध अवस्था में जब आता है तब व्यक्ति अपनी दृष्टि द्वारा किसी भी रंग की वस्तु को श्वेत वर्ण का ही देखता है। यदि विकृत दोष तीनों पटलों में स्थित रहता है तो रोगी रात्रि में नहीं देख पाता, परंतु दिन में सूर्यज पित्त प्रधानता और कफात्पता के कारण सरलता पूर्वक देख लेता है। इसको पाश्चात्य विज्ञान कहता है नक्तांध। विटामिन ए, बी और डी की कमी के परिणाम स्वरूप अपजनात्मक स्थितियां पैदा हो जाती है।
धूम दृष्टि जिसको कहते हैं कि धुंधलाई, धुंधला दिखाई देना, इस प्रकार के ये लक्षण कब उत्पन्न होते हैं? जिस व्यक्ति को ज्वर, शोक, अत्यधिक परिश्रम एवं सिर की पीड़ा कुछ लगातार बना रहता है, इस प्रकार के सिम्टम, इस प्रकार के लक्षण, तो इसके परिणाम स्वरूप दृष्टि पर प्रभाव पड़ता है। रोगी सभी वस्तुओं को धुएं से ढकी हुई देखता है। इस स्थिति को धूम दृष्टि कहा जाता है। आचार्य कार्तिक के अनुसार यह व्याधि भी पित्त प्रधान है। रोगी केवल दिन में ही धूम धूम दृष्टि होती है, रात्रि में नहीं। पश्चात विज्ञान के अनुसार यह केवल एक प्रारंभिक लक्षण है। श्वेत मंडलगत रोग क्या होता है? तो नेत्रास्थ शुक्ल मंडल यानी पतला फैला हुआ लाल अथवा काले रंग का विशेष होना प्रस्तार्यम कहलाता है। शुक्ल मंडल में अर्थात सफेद जो आंख के अंदर सफेद पुतली होती है, सफेद श्वेत मंडल होता है, उसमें श्वेत रंग का मृदु जो कि सने सने धीरे धीरे बहुत दिनों में बढ़ता है, उसको शुक्लार्म कहते हैं। पाश्चात्य विज्ञान के अनुसार यह व्याधि श्वेत मंडल और इसके नीचे वाले दृष्टि मंडल से संबंध रखती है और इसे कहा जाता है श्वेतार्म। दो तीन वर्षों में यह श्वेत कृष्ण मंडल पर बढ़ता हुआ पूरी तरह से आच्छादित कर देगा, कर देता है और वह नितांत जिसको, जिसके परिणाम स्वरूप व्यक्ति में अंधापन आ जाता है। इसी क्रम में आगे आता है रक्तमार्द। शुक्ल मंडल में लाल रंग की पंखुड़ी के समान मृदु का निर्माण हो जाना रक्तार्म कहलाता है। वैसे तो प्रस्तार्यम लाल रंग का ही होता है और रक्तार्म में भी, परंतु रक्तार्म वाला अपेक्षाकृत प्रस्तार्यम के शीघ्र ही बढ़ता है। पाश्चात्य वैज्ञानिकों ने इस व्याधि का प्रभाव अश्रु ग्रंथियों पर भी पड़ता है, अतएव इसका नाम जो है रक्तमार्द रखा गया है। इसी प्रकार से यह नेत्र के विविध रोग हैं, नेत्र के विविध विकार हैं। आगे हम ये जानेंगे कि ज्योतिष शास्त्र किस प्रकार से नेत्र व्याधि का विवेचन करता है, कौन-कौन से योग ऐसे हैं जो नेत्र व्याधि के कारक हैं और किन परिस्थितियों में नेत्र रोग उत्पन्न होता है, उसके ज्योतिषीय कारण, लक्षण और उसका समाधान देखेंगे। ये आयुर्वेद की दृष्टि से हमने नेत्र रोग के बारे में जाना कि कितने प्रकार के ये नेत्र रोग हैं और उनमें से मुख्य रोगों के बारे में हमने अभी अध्ययन किया। तो आगे हम इसी क्रम में आगे नेत्र रोग का विस्तृत वर्णन करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।